सत्रवी लोगसभा के एतिहासिक दिनियाने अंतिम दिन हमारे साथ मौझूद है बीएसपी सांसद राम शिरोमनी वर्मा जी उनसे जानते हैं उनके अनुभव के बारे में और हमें लगता है कि ये जो सत्र रहा है क्रोना काल भी हमारे हम लोगों के सत्र में रहा है लेकिन उसके बावजूद भी हम सभी लोगों ने छेत्र के मुद्दे को गंभीरता से लेकर के सदन में गंभीरता से चर्चा किया है और हमें लगता है कि चर्चा करने का फादा भी ह हमारे छेत्रवासियों को मिला है और हमारी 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 छेत्रव राव भाला रहा करोना की आपने बात की पुरानी संसद की इमारत संद मिनान सदन अब कहा जा रहा है नई इमारत में आप लोगों को प्रवेश हुआ ये वो एतिहासिक शण रहे हैं ऐसे देश में आप राम मंदिर की बात करें उस पर चर्चा हुई सब चीजों को लेकर रिमायोती जी का असिरवाद मुझे मिला था और जिस तरीके से मुझे पुरानी भी लोग सभा में जाने का स्वभागी मिला साथ साथ नए लोग भावन में हमें भी जाने का स्वभागी मिला और इसी वीच में करोना काल भी रहा है लेकिन उसके बावजुद भी अच्छा लगा कि हम सभी लोगों ने इस सत्रवी लोग सभा में दोनों सदनों को देखा चाहे हो पुरानी लोग सभा हो चाहे हो नई लोग सभा हो और बहुत अच्छारा करोना काल भी हम सभी लोग के बीच में रहा है लेकिन विकास हुआ है साथ साथ आज ये देश की जो इमारत बन आज की जुग में आज के इस नए परिवरतन के जुग में आज इस इमारत की जरूवत थी और मानिय प्रधान मंत्री जी ने नए लोकसभा को बना करके इतिहासिक कार किया है धन्यवाद जो आज हम तिन दिन है इतिहासिक दिन है उस पे राम मंदिल को लेकर जो चर्चा हुई ऐसे में पुरा सदन एक था धन्यवाद प्रस्ताव हुआ उस पे आपका क्या कहना है देखिए यह तो आस्था का भी सह है बगवान नाम सब के हैं और यह सवाल आपने उठाया कि लो ज काफी अरशे से लोगों को इंतजार था कि भगवान राम का भव्य मंदर बनेगा और जिस तरीके से सभी लोग यह हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान की सम्मानी जनता भगवान राम या और अन्य धर्मों को जिस तरीके से मानने का काम करते हैं गंगा जमनीज की संस्कृत तो हमें लगता है कि यह भगवान राम अस्थापित हुए हैं उनका 22 धिनवरी को प्रान प्रतिष्ठा था इसमें सभी लोग साहमती के साथ हम सभी लोग समान करते हैं धन्यवाद हमसे बात करने लिए बहुत धन्यवाद सर तो यह थे बीएस पी के सांसर राम शीरमोनी वर् संसर टीवी के लिए सुरेंज कुमार